हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। यार मैं आपको आज ऐसी रोम का रिव्यू देने जा रहा हूँ जो इसका नाम है एंसेंट रोम, जो कि मेरे प्यारे व्यूवर्स हैं ऋतिक गुप्ता जी ने, उन्होंने मुझे भेजी थी कि ब्रो इसका रिव्यू कर लो, क्योंकि वो यूज़ कर रहे थे तो काफ़ी अच्छा उसको रिस्पॉन्स मिल रहा था, तो उन्होंने बोला इसके ऊपर भी एक वीडियो बना लीजिए। तो अगर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हो तो इस वीडियो के लिंक में इस रोम का मैं लिंक दे दूंगा, जहाँ से जाके आप इसको ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। रोम यार एक पॉइंट दो जी बी की है, बिल्कुल छोटी रोम है और इसमें आपको ढेरों सारा कस्टमाइज देखने को मिल जाता है। तो इसी बात में <laughs> एक लाइक और एक शेयर, एक सब्सक्राइब तो जरूर मिलता है। जो भी इस वीडियो को देखना है तो प्लीज़ भाई सपोर्ट करिए, तुम्हारे भाई का चैनल है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इसमें आपको इस तरह का कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है, बैटरी सेवर, रोटेट वगैरह, एरोप्लेन मोड, यहाँ पे फ्लैश लाइट वगैरह जो भी है फीचर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप डायरेक्ट सेटिंग के अंदर भी जा सकते हो। तो सबसे पहले आप देख सकते हो जैसे मैंने सेटअप कंप्लीट किया और इस तरह का आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। लुक आप देख सकते हो एकदम इसकी यूआई जो बिल्कुल एकदम स्मूथनेस है, जैसे कि आप देख सकते हो बिल्कुल भी टच रिस्पॉन्स आपका लैगी वगैरह नहीं है, बिल्कुल भी जैसे पिक्सल एक्सपीरियंस रोम वगैरह होती है, कॉर्वस ओएस वगैरह, उसके जैसे एकदम एक्सपीरियंस बिल्कुल बेहतर आपको इसमें धमाकेदार मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें सेटिंग में चल के आपको क्या क्या इसमें फीचर्स देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले अपन आपको इसकी सेटिंग दिखा देता है। तो सेटिंग में चलेंगे अपन, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे ऊपर आपको इस तरह का यूआई देखने को मिलता है, जो कि सेटिंग पे आप देख सकते हो हर टॉगल्स का कलर आपको एक एक अलग कस्टमाइजेशन के ऊपर देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले का अलग है, थीम का अलग है, लॉक का अलग है, सबका आपको अलग अलग देखने को मिल जाता है भाई। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छी सी यूआई है, बिल्कुल स्मूथ यूआई लग रहा है मुझे। तो इस तरह की रोम वैसे भी मुझे बहुत पसंद आती है पिक्सल एक्सपीरियंस की। बाकी किसी में बग्स आ जाता है तो थोड़ा सा दिल उदास हो जाता है बाकी, लेकिन काफ़ी अच्छे इसमें आपको फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। तो सबसे ऊपर आप देख सकते हो वाईफाई डाटा की कनेक्टिविटी, ब्लूटूथ वगैरह की आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसमें वीपीएन हो गया, वॉइस स्पोर्ट वगैरह, वाईफाई वगैरह हो गया, data saver, aeroplane mode, D N D, वही आपको सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आप जैसे ही जाओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो यार काफ़ी अच्छे से आपको इसमें वॉल्यूम पैनल हो गया, क्लॉक, ये आपको अलार्म वगैरह सब कुछ आपको एकदम अच्छे से मेंशन करके इसमें दे रखा है। तो बिल्कुल अच्छी सी यूआई आपको इसमें इंप्रूव देखने को मिलेगी। आज तक जैसे भी आपने कोई भी एंड्रॉइड 12 की रोम या Android 10, Android 11 की यूज़ की होगी, लेकिन इस तरह की यूआई मुझे पहली रोम में देखने को मिली है। तो thank you Hrithik Gupta ji आपको, ठीक है, क्योंकि आपकी तरफ से ये रोम मुझे मिल पाई है। यहाँ पे आपको रिंगटोन के रिगार्डिंग मिल जाएगा बहुत सारी, आपको देख सकते हो इस तरह का पूरा साउंड, माई साउंड हो गया, पिक्सल साउंड हो गया, पूरा आपको अलग ही देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे भी इस तरह का आपको एनिमेशन देखने को मिलता है। तो ये छोटी रोम आती है जो पिक्सल एक्सपीरियंस वगैरह, इसमें आपको काफ़ी कस्टमाइज देखने को मिलता है यार। इस तरह की मैंने बहुत सारी रोम का रिव्यू है, कस्टमाइज तो होता है लेकिन इसमें मुझे अलग सा ही थोड़ा सा फीलिंग अलग सा ही लग रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपको डिफॉल्ट अलार्म साउंड, मॉर्निंग वगैरह का भी आपको यहाँ पे साउंड देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी सारे आपको यहाँ पे यार फीचर्स नन कर सकते हो, सब कुछ आप अपने हिसाब से प्लस कर सकते हो। काफ़ी सारे इसमें आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। नीचे आओगे यहाँ पे आप देख सकते हो चार्जिंग साउंड हो गया, चार्जिंग वाइब्रेट और टच साउंड हो गया, Touch vibrate, screen shot sound वगैरह सब कुछ आपको इसमें देखने को मिल जाता है। जैसे कि स्क्रीन लॉकिंग साउंड हो गया, लाइव कैप्शन हो गया, सब कुछ आपको साउंड के रिगार्डिंग ऑप्शन में ये देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में आप नोटिफिकेशन के अंदर जाओगे, यहाँ पे आपको जैसे ही अलाउ करोगे इस तरह का आपको यहाँ पे यूआई भी देखने को मिलेगा और नीचे आप देखो डिजिटल वेलबींग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री का भी मिल जाता है और यहाँ पे आप अगर फ्लोटिंग विंडो की तरह छोटी सी नोटिफिकेशन चाहते हो, जैसे कि फेसबुक पे आपको आती है, तो आप इसको अलाउ कर सकते हो। जैसे कोई भी आपको मैसेज करेगा तो आपको डिस्प्ले में छोटा सा पॉपअप के रूप में अलाउ हो जाएगा। ठीक है, पूरा ऐप्स के व्हाट्सएप वगैरह में आपको आता है तो उस तरह से नहीं दिखेगा। जैसे फेसबुक के मैसेंजर में कभी मैसेज आता है तो आपको डिस्प्ले पॉपअप होता है, उस तरह का यार इसको अलाउ करोगे तो उस तरह का मैसेज देखने को मिलेगा। यहाँ पे जनरल में हाइड साइलेंट नोटिफिकेशन बार का भी ऑप्शन मिल जाए, अलाउ नोटिफिकेशन का भी मिल जाता है। नीचे आपको नोटिफिकेशन में ब्लैंक लाइट चाहिए, इसको भी आप ऑन करो, डू नॉट डिस्टर्ब का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। नोटिफिकेशन में अब आती है जो इसकी सेटिंग है खास इसका इंटरफेस, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे इसका इंटरफेस के अंदर जाएंगे अपन तो यहाँ पे आपको देख सकते हो इस तरह का आपको यहाँ पे बहुत सारा कलर का कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे कि मैं आपको दिखा लेता हूँ, थोड़ा बैक चल के इसमें और आपको अप्लाई करता हूँ या इसको कैंसिल कर लेता हूँ। यहाँ से जो भी आपको करना है सिंपल सी कलर सेलेक्ट करके यहाँ से आप इसको अप्लाई वगैरह गूगल डार्क जो भी चाहिए आपको लाइट चाहिए तो जो भी आपको उसको करना चाहते हो कर सकते हो। उसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको यहाँ पे मेलिंग राइड स्टाइल भी आपको देखने को मिल जाता है। जो भी आपको चाहिए, लेटेस्ट कार्ड का चाहिए, किस तरह का चाहिए, जो भी आपको चाहिए आप इस पर सिंपल सी अप्लाई कर सकते हो इसके इंटरफेस के ऊपर। और नीचे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको थीम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो आरबीजी डार्क कलर वगैरह आप सब कुछ यहाँ से आप कस्टमाइज वगैरह ईजिली से कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छे इसमें आपको फीचर मिलते हैं। इस रोम की एक ही खासियत होती है, इसमें आपको काफ़ी सारे कस्टमाइज मिले। यहाँ पर रोबोट में देख सकते हो, फॉन्ट स्टाइल में रोबोट हो गया, सब कुछ मिल जाए। और आपको इसमें यार एक है बात है, जो भी कोई सा भी फॉन्ट अप्लाई करोगे तो डिवाइस को आपको रिबूट करने की जरूरत इसमें आपको नहीं पड़ती है। जैसे आप फॉन्ट अप्लाई करोगे, देख सकते हो फॉन्ट अप्लाई हो चुका। यहाँ पे आपको आइकन शेप्स का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। बहुत सारे आपको आइकन शेप्स आप चेंज कर सकते हो जो भी आपके आइकन पैक्स है स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे नेविगेशन बार का आइकन भी आप डिफॉल्ट वगैरह हो गया, आसूस मोटो, सारे मोबाइल के इसमें भर दिया भाई, वन यू आई हो गया, टेक्नो हो गया, सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो, एंड्रॉइड हो गया। और किसके चाहिए आपको, आईफोन का <laughs> आ जाएगा भाई, आ जाएगा, आईफोन का भी दे देंगे इसमें। यहाँ पे स्विच के ऊपर जाओगे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको बहुत सारा पावर मेन्यू हो गया, आईओएस का मिल गया, देख सकते हो यहाँ पे आपको टेलीग्राम का हो गया। तो काफ़ी सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं यार। काफ़ी अच्छी रोम दी है यार आपने यार, ऋतिक गुप्ता जी काफ़ी अच्छी रोम दी है, काफ़ी सारे फीचर्स है यार। इसको सारे फीचर्स के बारे में बताऊँ तो दो तीन घंटे का वीडियो जरूर बन ही जाएगा। तो आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर लेना यार। आप देख सकते हो सेटिंग इंटरफेस में यार, जैसे जैसे जा रहा है एक ओपन करता है उसके अंदर और दूसरी सेटिंग, उसको ओपन करते हैं और दूसरी सेटिंग, तो काफ़ी सारा आपको इंटरफेस में मिल जाता है। स्टेटस बार के अंदर आप जैसे ही जाओगे तो स्टेटस बार का दिखा लेते हैं क्या हुआ भाई। स्टेटस बार का मैंने जैसे ही ओपन किया था तो डिवाइस लॉक हो गया था, वापस अनलॉक किया डिवाइस को, फिर जाके खुली है सेटिंग। यहाँ पे आप जाओगे स्टेटस बार के अंदर तो यहाँ पे देख सकते हो आईओएस स्टाइल चाहिए आपको, किस तरह की स्टाइल चाहिए, बहुत सारी स्टाइल देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप नीचे जाओगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी आपको यार डी पी आई मिल जाती है, पचास साठ अस्सी जो भी आप डी पी रखना चाहते हो मिल जाती। मैक्सिमम यहाँ पे आपको आइकन चार, फाइव, सिक्स, सेवन, एट जो भी करना चाहो कर सकते हो। बैटरी इंडिकेटर भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है, परसेंटेज वगैरह, यहाँ पे आइकन पोर्ट्रेट वगैरह आप देख सकते हो। इसमें यार बहुत सारा आपको किसी राउंडिंग चाहिए तो आप यहाँ पे कर सकते हो, और डॉटेड चाहिए तो बहुत सारे इसमें मिल जाता है। परसेंटेज को हाइड करना चाहते हो, नेक्स्ट आप करना चाहते हो, सब कुछ यहाँ से कर सकते हो। अब मैं दूसरा कोई सा भी एक अप्लाई करके दिखा तो लैंडस्केप या कोई सा भी, तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस तरह का बैटरी आइकन चेंज हो गया। तो काफ़ी सारे इसमें आपको यार कस्टमाइज देखने को मिल रहे हैं, काफ़ी बेहतर रोम है। आप इसको Orange Fox Recovery T W R P से फ्लैश कर सकते हो इजीली से, तो काफ़ी बेस्ट देख सकते हो। काफ़ी यार इसमें आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। नीचे आप देखो चार्जिंग सिंबल वगैरह बैटरी टेक्स्ट में किस तरह का चाहिए, तो यार काफ़ी फीचर्स आपको बैटरी इंडिकेटर में देखने को मिल जाए। क्लॉक हो गया, डेट हो गया, और यहाँ पे बैटरी बार भी आपको डिस्प्ले पे चाहिए नहीं चाहिए, हाइड करना चाहते हो तो सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। नीचे आप देख सकते हो फूटर कैरियर लेवल हो गया, इसमें carrier level, status bar, weather हो गया, वेदर ठीक है, प्लेसमेंट हो गया। यहाँ पे यार बहुत सारा वॉल्टी का भी आपको सपोर्ट मिलता है। और यहाँ पे जाओगे वॉल्टी आप दूसरा चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से आप चेंज करना चाहते हो। वाईफाई का भी आपको इसमें मिल जाता है, देख सकते हो वाईफाई इनेबल डिसेबल वगैरह जो भी करना चाहते हो यार। काफ़ी सारे ट्रैफिक इंडिकेटर वगैरह, काफ़ी सारे इंडिकेटर ही इंडिकेटर दे दिए यार, इसमें सारे इंडिकेटर भर दिए, ट्रेन के, बस के, जो भी यार <laughs> इंडिकेटर देख सकते हो, सारे इंडिकेटर इसमें ठूस ठूस के भर दिए यार स्टेशन बार में। तो यार छोटी रोम में इतना सब कुछ कैसे मैनेज कर लेते, मुझे कुछ समझ में नहीं आता यार। डेवलपर की यार थैंक्स बोलना चाहूँगा मैं, क्योंकि यार एम आई की रोम वगैरह में आता है इतना सारा बड़ा तो फीचर्स बहुत कम आता है। यहाँ पे शो एंड न्यू नोटिफिकेशन, यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा बहुत सारा लाइट हो गया, पल्सर कलर भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, सिस्टम चाहिए आपको कौन सा चाहिए देख सकते हो, ऊपर कलर चेंज हो गया, तो सब कुछ आप यहाँ से कर सकते हो। वाइब्रेट कॉन्टैक्ट, वाइब्रेट कॉल वेटिंग में चाहिए, क्या चाहिए यार, काफ़ी सारे फीचर्स यार। रोम दी दी आपने, क्या दिया यार ऋतिक भाई, ऋतिक भाई आपने रोम दी, क्या दी मुझे, ये देख सकते हो यार। ये नीचे आप देख सकते हो यार मटेरियल डिस बैकग्राउंड और स्टाइल चेंज कर सकते हो यार। यहाँ पे भी आपको बहुत सारे फीचर्स, मटेरियल डिसमिन बटन स्टाइल्स को आप चेंज कर सकते हो, बहुत सारे इसमें यार आपको मिल जाता है नोटिफिकेशन, देख सकते हो इस तरह का आपको बटन देखने को मिलता है। यहाँ से आप इसको इजीली से चेंज वगैरह भी कर सकते हो। सो नोटिफिकेशन काउंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। नोटिफिकेशन में यार ढेरों सेटिंग आपको इसमें दे दी गई है। उसके बाद में आप यहाँ पे जाओगे क्विक सेटिंग के अंदर, तो क्विक सेटिंग में आप देख सकते हो क्विक पैनल बैकग्राउंड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाए, इसको आप इनेबल कर सकते हो। तो इसको इनेबल करोगे बहुत सारी सेटिंग और इनेबल हो जाएगी यार, आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग इनेबल हो जाएगी और आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो सब कुछ, बैटरी का एस्टिमेट हो गया, डिसेबल क्विक सेटिंग हो गया, और यहाँ पर रनिंग सर्विस आइकन हो गया, ये बहुत सारे आपको इसमें फीचर्स दिए गए। यहाँ पे आप देख सकते हो यार, जैसे जैसे जा रहा हूँ आइकन यार क्या है, इस बहुत सारे फीचर्स ही फीचर्स आ रहे हैं यार, काफ़ी अच्छी रोम है। यहाँ पे आप नीचे भी देख सकते हो, यहाँ पे आपको और दिखाऊँ मैं, यहाँ पे आपको गेस्चर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो आप यहाँ से गेस्चर्स वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आप जाओगे गेस्चर्स के ऊपर, यहाँ पे आप क्विक ओपन कैमरा का ऑप्शन कर सकते हो, पावर बटन के ऊपर सेट करना। नेविगेशन गेस्चर्स की बात करें तो आपको यहाँ पर थ्री बटन इनेबल हो जाएगा, जैसे ही आप टच करोगे थ्री बटन आपके सामने इनेबल हो जाएंगे। यहाँ पे आपको टू बटन चाहिए, टू बटन हो जाएंगे, और यहाँ पे आपको गेस्चर नेविगेशन पर क्लिक करोगे तो गेस्चर्स का बटन वापस आपके सामने इनेबल हो जाएगा। तो इस तरह का यहाँ पे आपको मिल जाता है। और उसके बाद में पावर मेन्यू वगैरह हो गया, देख सकते हो शो कंट्रोल सेंटर, आपको डिवाइस का ऊपर जाओगे यहाँ पे तो आप इसको भी अलाउ कर सकते हो। तो काफ़ी बेस्ट आपको फीचर्स यार इस रोम में देखने को मिल जाता है।
यहाँ पे देख सकते हो पावर मेन्यू मैंने दिखाई दिया आपको, यहाँ पे स्पीक म्यूजिक वगैरह ट्रैकर जो भी आप करना चाहते हो कर सकते हो। एडेप्टिव प्लेबैक को भी आप इनेबल कर सकते हो, टाइम सेट कर सकते हो। तो काफ़ी सारे इसमें आपको फीचर्स देखने को मिल जाता है। स्क्रीनशॉट टाइप यहाँ पे आप देख सकते हो, थ्री फिंगर का चाहिए, किस तरह का चाहिए आपको, तो सिलेक्शन एरिया वगैरह सब कुछ आप कर सकते हो। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट का भी कर सकते हो, जो भी आपको चाहिए, double tap to slip to station bar का भी मिल जाता है। तो काफ़ी सारे आपको यार इसमें गैसेस के ऑप्शन में भी मिल जाते हैं। और पावर मेन्यू के अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको एडवांस में भी रिबूट के बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल। यहाँ पे सेटिंग पे जाओगे तो यहाँ पे शो कार्ड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और उसके बाद में आप देखो स्क्रीनशॉट, पावर मेन्यू पे आप स्क्रीनशॉट का रखना चाहते हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग रखना चाहते हो, हाइड टू लॉक स्क्रीन, ये सब कुछ आप यहाँ से पावर मेन्यू के ऊपर कर सकते हो। जैसे भी पावर मेन्यू को मैं क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो एडवांस पे जाओगे, बहुत सारे फंक्शन आपको जो भी मैंने अलाउ किया है यहाँ से, तो इस तरह से आपको अलाउ मिल जाएंगे। तो काफ़ी सारे इसमें फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। तो यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको रोम की लिंक दे दूंगा, तो आप यहाँ पे जाके कर सकते हो। यहाँ पे आप एनिमेशन के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिसेबल ट्रांसफर एनिमेशन हो गया, स्क्रीन ऑफ एनिमेशन चाहिए नहीं चाहिए आपको, यहाँ पे स्क्रॉलिंग और एनिमेशन स्टाइल्स हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे आपको इसमें फीचर्स देखने को मिल जाते हैं यार, काफ़ी सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे जैसे वॉलपेपर एनिमेशन हो गया, मूव एनिमेशन हो गया, मूव था बैक हो गया, फ्रंट दा वॉलपेपर इंट्रा, यार ये क्या है, काफ़ी सारे फीचर्स आपको इसमें दिए गए। जैसे आप नीचे जाओगे अभी यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे और मिल जाता है बटन्स का। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे शो वॉल्यूम हो गया, इनके बटन आप चेंज कर सकते हो और नीचे वॉल्यूम की कंट्रोल कर सकते हो, रिंगिंग हो गया, नोटिफिकेशन, अलार्म, वॉइस और ब्लूटूथ वगैरह बहुत सारी आपको सेटिंग दी गई है यहाँ पे। उसके बाद में आपको क्विक सेटिंग का भी ऑप्शन मिलता है, जैसे मैंने आपको दिखाई दिया था। उसके बाद में आप नीचे जाओगे, यहाँ पे आप जैसे तो बैटरी के ऊपर जाओगे, बैटरी के ऊपर यहाँ पे आप देखो स्मार्ट पिक्सल्स का भी ऑप्शन मिलता है, जो कि बैटरी का परसेंटेज वगैरह इनेबल यहाँ से आप कर सकते हो। तो बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पे आपको जाओगे बैटरी के ऊपर तो यहाँ पे भी आपको अलाउ वगैरह जो भी आप करना चाहते हो इसको ऑफ करोगे तो ये अलाउ हो जाएगा, इसको ऑन रखोगे तो वो आपको बैटरी का सेवर वगैरह ऑटोमेटिक आप कर सकते हो। यहाँ पे पावर सेविंग मोड पे भी जाओगे तो बैटरी का आप देख सकते हो डिफॉल्ट वगैरह आप किस तरह का रखना है, हाई एक्सट्रीम वगैरह जो भी आप कर सकते हो, तो कलर चेंज हो जाएगा और इस तरह से आप इसको सिंपल सी यूज वगैरह कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट फीचर्स और क्या आता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक फीचर आता है, इसमें भी आपको गेमिंग मोड वगैरह सब कुछ मिल जाता है, रैम यूज इन्फो, बहुत सारे आपको अलार्म हो गया, कीबोर्ड हो गया, सेटिंग वगैरह जो भी है, बहुत सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल जाता है। स्क्रीन शॉट क्वालिटी आप अपने हिसाब से सेट करो, चार्जिंग एनिमेशन हो गया, और यहाँ पे आप सिस्टम चार्जिंग एनिमेशन भी यार बहुत सारे आपको एम का चाहिए, किस तरह का चाहिए, जो भी आप कर सकते हो, चार्जिंग एनिमेशन चेंज कर सकते हो। एम डिस्प्ले का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि आप इसको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की तरह यूज़ कर सकते हो। और नीचे जाओगे आप देखो हैंड हेवी वगैरह, पॉकेट मोड, सब कुछ आपको यहाँ पर डबल टैप टू फोन का ब्राइटनेस आपको बंद या ऑन करना है, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। अलाउ सिग्नेचर का भी आपको इसमें मिल जाता है ऑप्शन, यूएसबी कॉन्फ़िगर का भी मिल जाता है, और वॉल्यूम वगैरह पैनल आपको किस तरह का ऑडियो का रखना चाहते हो, अब आपको दिखाता हूँ यहाँ से वॉल्यूम पैनल ऊपर आ चुका है ऑडियो का। अब इसको मैं करूँगा यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो वापस चेंज हो गया, ये देख सकते हो, आपको दिखा लेता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको वापस चेंज हो गया। तो वॉल्यूम पैनल आपको राइट लेफ्ट जो भी चाहिए अब उधर आ जाएगा साइड में, इस तरह का आएगा, देखना आप वॉल्यूम पैनल, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हो वॉल्यूम पैनल वगैरह को, और यहाँ से आप इसकी स्टाइल्स वगैरह भी चेंज कर सकते हो, इसको आप यहाँ से ऑफ भी कर सकते हो, ये सब कुछ आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। वॉल्यूम थंब स्टाइल भी चेंज कर सकते हो और वॉल्यूम परसेंटेज भी आप कर सकते हो, जो भी आपको चाहिए। बहुत सारी सेटिंग मिल जाती है यार, बहुत सारी। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको साइड कलर हो गया, वॉल्यूम कलर यार, बहुत सारे कस्टमाइज यार। कलर परसेंटेज का कलर भी आप चेंज कर सकते हो, आइकन का कलर चेंज कर सकते हो, स्लाइडर बैकग्राउंड का कलर भी चेंज कर सकते हो। तो काफ़ी सारे इसमें आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अब आती है लॉक स्क्रीन। लॉक स्क्रीन में आप देख सकते हो यहाँ पे ए ओ डी शेड्यूल कर सकते हो, ए ओ डी आइकन और ऑन स्क्रीन वगैरह, और फिंगरप्रिंट एडजस्टिंग वगैरह जो भी है आपको, और लॉक स्क्रीन शॉर्टकट वगैरह हो गया, hide apps icon, charging animation वगैरह भी आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाता है। वाटर वगैरह जो भी आप करना चाहो, चार्जिंग एनिमेशन भी इसमें आपको बहुत सारी देखने को मिल जाएगी, शाओमी वगैरह की है, और इसमें आपको बहुत सारी सेटअप वेदर ऑप्शन वगैरह बहुत सारी इसमें आपको यूआई देखने को मिल जाती है। तो ये हो गई इसकी खास सेटिंग। उसके बाद में भी आपको डिस्प्ले में आप जाओगे और भी फीचर्स मिलेंगे आपको। डार्क यूआई रखना चाहते हो आप यहाँ पे तो यहाँ से आप डार्क मोड ऑन कर सकते हो। उसके बाद में लाइट नाइट मोड हो गया, एडेप्टिव ब्राइटनेस हो गया, लाइव डिस्प्ले और screen time out, screen animation, और यहाँ पे आपको रोटेशन का भी मिल जाता है, और फॉन्ट साइज़, डिस्प्ले साइज़ और डिस्प्ले काउंट वगैरह हो गया, और आप यहाँ पे स्क्रीन सेवर वगैरह सब कुछ को आप इजीली से यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद में थीम के अंदर जाओगे आप, जैसे यहाँ से क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऐप्स की आइकन छोटी बड़ी करनी है, जो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है। क्लॉक का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप वॉलपेपर पे जाओगे, क्लॉक के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, इस तरह क्लॉक अप्लाई कर सकते हो। वॉलपेपर के ऑप्शन में जाओगे तो आपको वॉलपेपर सिर्फ इसके अंदर एक ही आपको देखने को मिलता है, बहुत सारे वॉलपेपर आपको नहीं मिलता, जो आप थर्ड पार्टी और भी डाउनलोड वगैरह कर सकते हो। तो फिलहाल तो इसमें एक ही वॉलपेपर आपको देखने को मिल जाता है। नीचे जाओगे यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलता है, जो कि आप नोटिफिकेशन वगैरह हो गया, अलाउ Face unlock वगैरह हो गया। Face unlock वगैरह कैसा काम कर रहा है सब कुछ इसमें बताऊंगा। पहली रो में जो Face unlock वगैरह सब कुछ मिलता है इसमें आपको यहाँ पे एम डी एन म्यूजिक ट्रैकिंग का भी ऑप्शन मिलता है, show M D N music tracking का भी आप यहाँ से डिसेबल वगैरह इनेबल कर सकते हो। उसके बाद में और बताते हैं और क्या फीचर्स देखने को मिलता है। लॉक स्क्रीन का हो गया, उसके बाद में आपको यहाँ पे बायोमेट्रिक एंड फिंगरप्रिंट मतलब सिक्योरिटी वगैरह का है, तो काफ़ी अच्छे से इसमें Face unlock वगैरह सब कुछ वर्क कर रहा है, जो कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे डिवाइस एडमिन्स वगैरह हो गया। अब आपको इसका मैं थोड़ा सा Face unlock वगैरह और फिंगरप्रिंट अनलॉक वगैरह दिखा लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं फिंगरप्रिंट जैसे कर रहा हूँ टैप ओपन हो रहा है, तो काफ़ी फास्ट इसमें फिंगरप्रिंट मिलता है। अब Face unlock की बात करते हैं, Face unlock कैसा मिल जाता है आपको। जैसे मैं आप देख सकते हो स्वाइप अप करूँगा, यहाँ पे कैमरा थोड़ा कैमरे के सामने लेता हूँ, ये देख सकते हो। तो काफ़ी Face unlock भी इसमें काफ़ी फास्ट वर्क कर रहा है, देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा इसमें आपको Face unlock वगैरह सब कुछ इसमें देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी रोम है, एक बार इसका आप यूज़ ज़रूर करें। सिक्योरिटी रिगार्डिंग का हो गया। अब नीचे आपको आएगा प्राइवेसी वगैरह, प्राइवेट ऐप्स वगैरह का आपको इसमें परमिशन कौन सी दे रखी है, कौन से ऐप्स को कौन सी परमिशन है, एड सर्विस हो गया, एक्टिविटी वगैरह हो गया, आप सब कुछ इसमें यूज़ कर सकते हो। उसके बाद में लोकेशन वगैरह का आप यहाँ पे देख सकते हो, लोकेशन इन पर किसको कौन सी सर्विस दे रखी है, इमरजेंसी वगैरह, गूगल हिस्ट्री वगैरह, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद में यहाँ पे आपको ऐप्स का मिल जाता है, जो ऐप्स को आप मैनेज वगैरह कर सकते हो, डिफ़ॉल्ट वगैरह जो भी आप करना चाहते हो इजीली कर सकते हो। उसके बाद में बैटरी का ऑप्शन मिलता है, तो आप बैटरी का इस तरह का यूआई देखने को मिलता है, बैटरी सेवर हो गया, बैटरी मैनेजर हो गया, स्मार्ट चार्जिंग का भी आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, जो आप शेड्यूल वगैरह सेट कर सकते हो। उसके बाद में नीचे देख सकते हो लाइट फुल चार्ज कब किया है डिवाइस को, सब कुछ आपको मिल जाएगा। बैटरी कितनी है, कितनी डिस्चार्ज वगैरह है, कितनी कैपेसिटी, कितनी साइकिलिंग कंप्लीट हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट का ऑप्शन मिलता है, जो अकाउंट ऐड कर सकते हो और बैकअप ले सकते हो। डिजिटल वेलबींग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको यहाँ पे। तो शो यहाँ पे यूवर डाटा पर क्लिक करोगे तो कितनी आपने डिवाइस को अनलॉक किया, कितनी नोटिफिकेशन आई है, कितनी मिनट आपका ऑल डिस्प्ले ऑन रहा है, तो डिस्प्ले का भी आपको यहाँ पे दिखाएगा। नीचे आप डू नॉट डिस्टर्ब मी शेड्यूल वगैरह मैनेज नोटिफिकेशन भी कर सकते हो। उसके बाद में आपको देखो जर्नल मैनेजमेंट की सेटिंग मिल जाती है, जो लैंग्वेज वगैरह आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, बैकअप ले सकते हो, रीसेट कर सकते हो, मल्टीपल यूजर डेवलपर ऑप्शन और सिस्टम अपडेट सेटिंग मिल जाती है। और आपको देख सकते हो यहाँ पे Android 11 का इसमें सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे Xiaomi पार्ट्स का भी इसमें ऑप्शन दिया, जो काफ़ी सारा आप म्यूजिक के रिगार्डिंग वगैरह और एफ वगैरह जो भी है, काफ़ी सारा यहाँ पे डिस्प्ले कैलिब्रेशन हो गया, सब कुछ यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हो, काफ़ी सारा देख सकते हो। यूएसबी डिसेबल वगैरह, फास्ट चार्जिंग भी आप यहाँ से सपोर्ट कर सकते हो, enable disable USB fast charging, तो ये भी आपको इसमें फीचर्स देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी सारे फीचर्स आपको इसमें Xiaomi पार्ट्स में भी दिए गए। नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे अभी मैं आपको इसके वजन में चल के आपको दिखा लेता हूँ। अबाउट फोन के अंदर जाएंगे अपन, यहाँ पर डिवाइस नाम Redmi Note 5 Pro Qualcomm Snapdragon दिखाएगा, यहाँ पे एड्रीनो 509 यहाँ पे, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो ओनर वगैरह सब कुछ आपको हार्डवेयर इन्फॉर्मेशन भी आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ से आप देख सकते हो हार्डवेयर ई I M E number वगैरह, और यहाँ पे फेयरमेल वगैरह भी देख सकते हो। तो यहाँ पे Android 11 का आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। सिक्योरिटी पे बात करें तो लेटेस्ट आपको फाइव दिसंबर का मिल जाता है। और इसमें आप कर्नल वगैरह देख सकते हो, काफ़ी अच्छा आपको कर्नल भी मिल जाता है। तो काफ़ी बेस्ट रोम है यार, काफ़ी अच्छी रोम है। आप अगर इसका यूज़ करना चाहते हो तो करना कि एक बार अच्छे से आपको मिल जाएगा, परफॉर्मेंस वगैरह कुछ भी आपको दिक्कत इसमें नहीं होगी। अब बात करते हैं इसकी कैमरा क्वालिटी की। तो कैमरा क्वालिटी आपको पता ही है, तो काफ़ी अच्छी इसमें आपको मिल जाती है। जैसे कि आपको मैं कैमरा क्वालिटी की फ़ोटो दिखा लेता हूँ यहाँ पे, तो Redmi Note 5 Pro का लोगो आएगा और क्वालिटी के रिगार्डिंग आपको इसमें कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह देखने को नहीं मिलती। तो काफ़ी बेस्ट रोम है। अब इसमें आपको ए आई मोड भी देखने को मिलता है, जो कि आप देख सकते हो। इसमें आपको गूगल का नहीं मिलता है, तो भी काफ़ी अच्छी आपको इसमें शटर स्पीड वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि ये ए आई की फ़ोटो आपको दिखा देता हूँ, तो ए आई में भी आपको इसमें काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाती है। काफ़ी अच्छी आपको इसमें ए आई मोड में भी क्वालिटी देखने को मिल जाती है। उसके बाद में आप देखते हो वीडियो क्वालिटी की बात कर लेते हैं। वीडियो क्वालिटी आपको यहाँ कौन सी देखने को मिलती है इसमें। वीडियो क्वालिटी में आप जैसे ही जाओगे आपको इसमें देख सकते हो फोर के थर्टी एफ इसका आपको इसमें अंदर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है। यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट, स्क्वायर, पैनोरामा सब कुछ आपको मोड मिल जाता है, जो भी Xiaomi फ़ोन में मिलते हैं। सब कुछ वर्क कर रहा है प्रॉपरली, कैमरे में आपको कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगी। तो काफ़ी बेस्ट रोम है यार, एक बार आप इसको इंस्टॉल करके इसका यूज़ कर सकते हो। शॉर्ट वीडियो का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्योंकि आप यहाँ पे शॉर्ट वीडियो भी आप इससे ले सकते हो। पंद्रह सेकंड का हो गया तो आप देख सकते हो दस पंद्रह सेकंड का आप यहाँ से शॉर्ट वीडियो भी ले सकते हो। तो काफ़ी सारे इसमें आपको मिल जाता है और आप इसको ऑफ कर सकते हो। वीडियो क्वालिटी आपको दिखा लेता हूँ मैं इसमें किस तरह की आपको देखने को मिल जाती है शॉर्ट वीडियो में, तो आप यहाँ पर दिखा लेता हूँ।
तो देख सकते हो काफ़ी अच्छी आपको इसमें वीडियो क्वालिटी देखने को मिलती है, तो काफ़ी बेस्ट रोम है, एक बार इसको आपको यूज़ वगैरह करना चाहिए। फोटो की गैलरी की बात करें तो आपको दिखा देता हूँ, इसमें एडिट ऑप्शन भी काफ़ी सारे आपको देखने को मिल ही जाते हैं। यहाँ पे आप जाओगे, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ से इसका आप कस्टमाइजेशन वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो इनहेंस वगैरह, वार्म कूलिंग वगैरह, और नीचे आपको क्रॉप वगैरह, जस्ट फिल्टर, यहाँ पे जाओगे बहुत सारे फिल्टर वगैरह, और मोर के ऊपर जाओगे तो बहुत सारा आपको यार मेकअप वगैरह के सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो यार thank you so much Hrithik Gupta ji, आपने बहुत अच्छी रोम प्रोवाइड कर रही है जिसका मैं रिव्यू कर पाया हूँ। तो काफ़ी बेस्ट रोम है, अगर आप यूज़ करना चाहते हो, मेरे यूजर्स वगैरह जो भी वीडियो देख रहा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।